हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Motorola Edge 40 Neo, जो कि इस साल का अंडर 20,000 का सबसे ज्यादा पॉपुलर स्मार्टफोन है। ये फोन दिखने में बेहद खूबसूरत है दोस्तों, कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले है, पेंटोन कलर्स के साथ आता है। आज इस वीडियो में मैं आपको इस फोन के 40 से ज्यादा अमेजिंग features के बारे में बताने वाला हूं। अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहला फीचर मैं आपको बताना चाहूंगा 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का। सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर डिस्प्ले रिफ्रेश रेट का ऑप्शन आपको मिलता है। बाय डिफॉल्ट इसको ऑटो के ऊपर सेलेक्ट किया गया है जो कि 120 हर्ट्ज तक ही जाता है। अगर आपको बिल्कुल स्मूथ एक्सपीरियंस चाहिए तो इसको यहाँ से 144 हर्ट्ज के ऊपर सेलेक्ट कर दीजिए, उसके बाद फोन बहुत ही ज्यादा स्मूथ चलता है। इस फोन में बाय डिफॉल्ट ये बहुत ही सुंदर सा वॉलपेपर लगाकर दिया गया है। मैंने नोटिस किया कि इस फोन में वॉलपेपर्स के ऊपर आप बहुत अच्छे इफेक्ट्स लगा सकते हैं। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप वॉलपेपर्स के अंदर जाएंगे और ये लॉक स्क्रीन के ऊपर टैप करेंगे, यहाँ पर आपको ऐड इफेक्ट्स का ऑप्शन मिलेगा। इसके अंदर आप इस तरीके का जूम इफेक्ट लगा सकते हैं या फिर इस तरीके का स्वे इफेक्ट लगा सकते हैं, मतलब फोन को जैसे ही मूव करेंगे तो वॉलपेपर हिलेगा। रिपल इफेक्ट भी आप लगा सकते हैं अगर आपको वॉलपेपर को ब्लर करना है, वो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है। और ब्राइटनेस भी आप बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों बाय डिफॉल्ट ये क्लोक वाला विजेट आपको अप्लाई करके दिया गया है। इसमें एक मैजिक मैं आपको दिखाता हूं। इसके ऊपर अगर आप लॉन्ग टैप करके इसको एक्सपैंड करते हैं इस तरीके से, तो ये जो विजेट है कुछ इस तरीके के विजेट में कन्वर्ट हो जाता है। टाइम तो अभी भी यहाँ पर आपको दिखेगा, लेकिन अब आपको साथ में weather, A Q I, battery percentage, काफी सारा इंफॉर्मेशन यहीं पर दिख जाएगा। अब क्योंकि ये फोन बहुत ही सुंदर कर्व डिस्प्ले के साथ आता है, मतलब कि एजेस में भी डिस्प्ले है, तो एजेस के लिए एक बहुत ही सुंदर इफेक्ट आपको यहाँ पर एज लाइटिंग का दिया गया है। सेटिंग्स में अगर आप पर्सनलाइजेशन के अंदर जाएंगे वहां पर ये आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप चूज कर सकते हैं कि आपको कॉल्स, अलार्म्स, नोटिफिकेशंस किस किस चीज के लिए इसको यूज करना है। फुल ब्राइटनेस पे आपको यूज करना है, जब स्क्रीन नीचे पड़ा हो तभी आपको यूज करना है, या फिर किस कलर का एज लाइटिंग आपको यूज करना है। ये काफी सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। यहाँ पर पर्सनलाइज के अंदर ही आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन का ऑप्शन भी मिल जाता है। अब इस फोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, किस तरीके का एनिमेशन उसका आपको मिलता है उसको आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। एक ऑप्शन जो मुझे बहुत अच्छा लगता है वो है थीम्ड आइकन्स का। अगर आप कलर्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको थीम्ड आइकन्स को एनेबल करने का ऑप्शन मिलता है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो यहाँ पर जैसे कि आपने देखा आपके सारे आइकन्स जो हैं वो कुछ इस तरीके की फॉर्म में चेंज हो जाते हैं। बेसिकली सिस्टम का जो कलर है वो आइकन्स के ऊपर अप्लाई हो जाता है और मुझे तो ये बहुत ही सुंदर लगता है, पूरे वॉलपेपर के साथ बहुत अच्छे से मैच कर जाता है। वैसे इस फोन में मैंने नोटिस किया कि लेआउट के अंदर आपको बहुत अच्छे ऑप्शंस दिए गए हैं। जनरली आपको 2-3 लेआउट्स मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शंस हैं। जैसे कि टू इंटू टू वाला ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं जिसमें इस तरीके से बड़े-बड़े आइकन्स आपको मिल जाएंगे, या फिर three into four, four into four, काफी सारे डिफरेंट ऑप्शंस हैं जिनमें से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं और इस तरीके से इनको व्यू भी कर सकते हैं। और यहाँ पर और भी बहुत सारे पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन हैं दोस्तों, जैसे कि आप थीम्स में से कोई सिलेक्ट कर सकते हैं जिसमें आपका फॉन्ट वगैरह भी चेंज हो जाएगा।
फ़ोन को डायरेक्टली चेंज करने का ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है। आइकन शेप्स भी आप चेंज कर सकते हैं और डिस्प्ले साइज या टेक्स्ट साइज वगैरह आपको चेंज करना है, बोल्ड करना है, वो सब चीज़ें भी आप यहाँ से कर सकते हैं। इस फोन में दोस्तों अब motorola ने आपको ये साइड बार भी दे दिया है, जो कि पहले motorola के फोन्स में नहीं आता था। ये साइड बार में बेसिकली आपको काफ़ी सारे ऐप्स मिलते हैं, इसको आप यहाँ से सेटिंग्स भी कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कौन-कौन से ऐप्स आपको यहाँ पर एनेबल करने हैं। इसकी सबसे बढ़िया चीज़ मुझे ये लगती है कि यहाँ से अगर आप कोई भी ऐप ओपन करेंगे तो डायरेक्टली फ्लोटिंग विंडो में ओपन होती है। हालांकि उस चीज़ को भी आप यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर अगर जाएंगे तो मोर सेटिंग्स के अंदर से चेंज कर सकते हैं कि आपको एप्लीकेशन को डायरेक्टली फ्लोटिंग विंडो में ओपन करना है या फिर फुल स्क्रीन में। और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, इसमें फ्लोटिंग विंडोज का सपोर्ट तो आपको मिल ही जाता है, जिसको motorola फ्री फॉर्म ऐप्स बोलता है। अगर आप कोई भी ऐप ओपन करके रिसेंट्स में जाते हैं, यहाँ पर टैप करते हैं तो आपको फ्री फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा और इस तरीके से आपका ऐप जो है फ्री फॉर्म या फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाएगा। इसको आप इस तरीके से रिसाइज कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल मिनिमाइज कर देंगे तो इस तरीके से शॉर्टकट की तरह साइड में पड़ा रहेगा। इस फोन में motorola ने आपको एक बहुत अच्छा जेस्चर दिया है जो कि है क्विक लॉन्च का। बेसिकली फोन के पीछे दो बार टैप करके इस तरीके से आप कोई भी एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। और सिर्फ ऐप ओपन ही नहीं, अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो काफी सारे डिफरेंट ऑप्शंस हैं जिनमें से आप चूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर जाते हैं, यहाँ पर भी बहुत अच्छे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। अगर आप स्क्रीन टाइम आउट के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर अटेंटिव डिस्प्ले का ऑप्शन आपको मिलता है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर आप चाहते हैं कि जब तक आप अपने फोन की तरफ देख रहे हैं फोन का स्क्रीन बंद ना हो, जैसे कि अगर आप फोन के ऊपर कुछ रीड कर रहे हैं तो आप चाहते हैं कि फोन ऑटोमेटिकली बंद ना हो जाए अगर आप फोन के ऊपर टैप नहीं करते, तो ये अटेंटिव डिस्प्ले का फीचर आप ऑन कर दीजिए और फोन आपको देखता रहेगा। जब तक आप फोन की तरफ देख रहे हैं फोन बंद नहीं होगा। डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर एक और फीचर दोस्तों जो मुझे बहुत अच्छा लगता है वो है फ्लिकर प्रिवेंशन का। इस फोन में ये बहुत अच्छे से काम भी करता है। बेसिकली सारे ही एमोलेड डिस्प्लेस जो हैं वो लो ब्राइटनेस के ऊपर फ्लिकर करते हैं। उस फ्लिकरिंग को कम करने के लिए या फिर बिल्कुल बंद करने के लिए आप ये फ्लिकर प्रिवेंशन का फीचर इस motorola के फोन में यूज कर सकते हैं। और एक ऐसा फीचर दोस्तों जो motorola अपने फ्लैगशिप फोन्स में देता है, वो भी फीचर आपको इस फोन में दिया गया है, जो कि है रेडी फॉर का। अगर आप चाहें तो आप अपने फोन को किसी टैबलेट या पीसी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और अपने फोन की सारी चीजें डायरेक्ट दूसरी डिवाइस से कंट्रोल कर सकते हैं। इवन आप फाइल ट्रांसफर इसकी मदद से कर सकते हैं या फिर मोबाइल डेस्कटॉप भी यूज कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पर आपको सिर्फ पीसी और टैबलेट का ऑप्शन ही मिलता है। अगर आपको टीवी के साथ इस फोन को कनेक्ट करना है उसके लिए अब अलग से एक ऑप्शन आपको मोटो कनेक्ट का दिया गया है। इस फोन में आपको डुअल स्पीकर्स दिए गए हैं। फोन का साउंड बहुत ही अमेजिंग है और उसका एक बड़ा रीजन है इस फोन में आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट दिया गया है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों इसकी सेटिंग्स आप कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट ये स्मार्ट ऑडियो के ऊपर सिलेक्टेड है, लेकिन म्यूजिक, फिल्म, गेम, अगर आपको इक्वलाइजर यूज करना है वो सब चीजें आप यहाँ पर इसकी मदद से कर सकते हैं। अगर आप कोई हेडफोन यूज करते हैं उसमें भी ये काम करता है। इवन जब आप अपने फोन को लैंडस्केप मोड में रखते हैं तो फोन के स्पीकर्स और बेहतर आउटपुट देते हैं इस डोल्बी एटमॉस की मदद से। साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स के अंदर एक और बढ़िया ऑप्शन साउंड के रिलेटेड आपको स्पेशल ऑडियो का दिया गया है। स्पेशल साउंड आप यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। अगर आप कोई 360 डिग्री ऑडियो वाला म्यूजिक प्ले कर रहे हैं, आपने ईयरफोन्स लगाए हैं जो कि स्पेशल ऑडियो सपोर्ट करता है, उन सब केसेस में ये फीचर जो है वो और बेहतर से आपको आउटपुट प्रोवाइड करने में हेल्प करता है। फोन्स में मोस्टली क्या होता है दोस्तों, जब आप किसी ऐप का म्यूजिक प्ले करते हैं तो बैकग्राउंड में जो भी म्यूजिक प्ले हो रहा था वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। अगर आप पीसी की तरह करना चाहते हैं कि आप एक टाइम पे मल्टीपल ऐप्स का म्यूजिक भी प्ले कर पाएं और सबका वॉल्यूम भी अलग से कंट्रोल कर पाएं, उस चीज़ के लिए मल्टी वॉल्यूम का फीचर आपको दिया गया है और इसको यहाँ से आप एनेबल कर सकते हैं। वैसे साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर ही अगर आप बिल्कुल नीचे जाएंगे तो आपको मीडिया कंट्रोल्स का ऑप्शन भी मिलता है। अगर आप बहुत ज़्यादा म्यूजिक सुनते हैं ईयरफोन्स के साथ तो ये फीचर आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप इसको एनेबल रखेंगे तो आप वॉल्यूम कीज की मदद से वॉल्यूम भी चेंज कर सकते हैं और अगर आप वॉल्यूम कीज को लॉन्ग टैप करते हैं तो आप सॉन्ग को नेक्स्ट या प्रीवियस में भी चेंज कर सकते हैं। सिक्योरिटी रिलेटेड भी बहुत सारे features motorola ने आपको इस फोन में दिए हैं। अगर आप मोटो सिक्योर के अंदर जाएंगे तो आपको सिक्योर फोल्डर का ऑप्शन मिल जाता है। आप इसके लिए एक अलग से पासवर्ड भी सेटअप कर सकते हैं जो कि आपका लॉक स्क्रीन वाला पासवर्ड नहीं होगा, और इसके अंदर आप किसी भी फाइल या ऐप को ऐड करके उसको पासवर्ड प्रोटेक्ट कर सकते हैं और सेव भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर फाइल्स का ऑप्शन भी दिया गया है अगर आपको किसी फाइल को सेलेक्ट करके प्रोटेक्ट करना है। और एक चीज जो मैंने नोटिस किया दोस्तों, अगर आप इसके अंदर कोई भी ऐप को ऐड करते हैं तो वो उस ऐप का एक डुअल ऐप क्रिएट कर देता है। बेसिकली यहाँ पर मैंने व्हाट्सएप को ऐड किया। अभी अगर मैं यहाँ वाला व्हाट्सएप ओपन करता हूँ तो ये एक नया व्हाट्सएप है जो कि मैंने अभी तक सेटअप नहीं किया है, लेकिन अगर मैं फोन के अंदर आपको दिखाऊं मैंने व्हाट्सएप को ऑलरेडी सेटअप करके रखा हुआ है। यहाँ पर मोटो सिक्योर के अंदर ही एक और नया ऑप्शन आपको फिशिंग डिटेक्शन का दिया गया है। अगर आप इसको ऑन रखते हैं दोस्तों तो फोन ब्राउजिंग के टाइम पे आपको सिक्योर रखने की कोशिश करता है। बेसिकली अगर आप कोई ऐसी वेबसाइट ओपन करते हैं जो कि रिस्की है या फिर जिसके ऊपर वायरस वगैरह थ्रेट्स वगैरह हो सकते हैं, उसको फोन ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके आपको बता देगा ताकि आप उस वेबसाइट को यूज ना करें। एक और बढ़िया ऑप्शन मोटो सिक्योर के अंदर आपको नेटवर्क प्रोटेक्शन के अंदर वाईफाई ब्लॉक लिस्ट का दिया गया है। बहुत बार जब आप किसी ओपन वाईफाई से कनेक्ट करते हैं तो वो आपका डाटा कलेक्ट कर देते हैं। तो जब भी आप किसी ऐसे वाईफाई को कनेक्ट करते हैं तो उसके लिए आप बहुत सारी ऐप्स का एक्सेस ब्लॉक कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। जैसे कि आप बैंकिंग ऐप्स को बंद कर दीजिए या फिर व्हाट्सएप को बंद कर दीजिए ताकि आपका कोई भी जो प्राइवेट या सिक्योर डाटा है वो वो वाईफाई कैप्चर ना कर पाए। लॉक स्क्रीन सिक्योरिटी के अंदर अगर आप जाते हैं दोस्तों, यहाँ पर एक अच्छा फीचर जो मुझे मिला वो है लॉक नेटवर्क एंड सिक्योरिटी का। बेसिकली जब आप लॉक स्क्रीन के ऊपर हैं, अगर आपका मोबाइल डाटा कनेक्टेड है तो वो कनेक्टेड रहेगा। ऐसे ही अगर आप किसी वाईफाई पर कनेक्टेड हैं वो भी ऐसे ही सिलेक्टेड रहेगा, उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं लॉक स्क्रीन से। और यहाँ पर ही आपको पिन पैड स्क्रैम्बल का ऑप्शन भी दिया गया है दोस्तों। जब भी आप कोई पिन एंटर करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका जो नम पैड है वो पूरा इस तरीके से रैंडमाइज हो जाए, स्क्रैम्बल हो जाए, तो इस फीचर को आप एनेबल कर दीजिए। बेसिकली अगर आपके साथ कोई है तो आपका पासवर्ड गेस नहीं कर पाएगा अगर ये सारे कीज रैंडम होंगे। वैसे यहाँ पर मोटो ऐप के अंदर अगर आप जेस्चर्स के अंदर जाते हैं तो मोटो के जो क्विक कैप्चर और फास्ट टॉर्च वाले जेस्चर्स हैं वो भी आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। मतलब कि दो बार फोन को अगर आप ट्विस्ट करते हैं तो इस तरीके से कैमरा ओपन कर सकते हैं, या फिर दोबारा अगर आप फोन को दो बार ट्विस्ट करेंगे तो कैमरा स्विच भी हो जाएगा।
ऐसे ही अगर आप फोन को दो बार चोप करते हैं तो फ्लैश लाइट को इस तरीके से टर्न ऑन या दोबारा से टर्न ऑफ भी कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों और भी काफी सारे मोशन जेस्चर्स आपको दिए गए हैं, जैसे कि आप लिफ्ट टू अनलॉक यूज कर सकते हैं, फ्लिप फॉर डीएनडी यूज कर सकते हैं, पिकअप टू साइलेंस का फीचर भी है जो कि काफी यूजफुल है, और स्वाइप टू स्प्लिट का फीचर भी यहाँ पर आपको दिया गया है। अगर आप गेमिंग करते हैं तो मोटो ऐप के अंदर आपको नीचे प्ले के अंदर गेम्स का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप कोई भी गेम प्ले करेंगे तो इस तरीके का गेमिंग साइड बार आपको यहाँ पर मिल जाता है, जिसके अंदर आप डायरेक्टली ब्राइटनेस या वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं, कॉल्स या नोटिफिकेशंस को ब्लॉक कर सकते हैं, स्टैंडर्ड मोड से चेंज करके इसको परफॉर्मेंस मोड में लेके आ सकते हैं। उसी के साथ फ्री फॉर्म ऐप्स का भी ऑप्शन है अगर आप गेमिंग के साथ किसी ऐप को फ्लोटिंग विंडोज में ओपन करना चाहते हैं। ये गेम मोड के अंदर जो सबसे बढ़िया फीचर मुझे लगा दोस्तों वो है वाईफाई लेटेंसी का। बेसिकली ये फोन जो है वो आपके वाईफाई को ज्यादा स्टेबल बनाने की कोशिश करेगा ताकि बीजीएमआई जैसी गेम में आपको बेहतर कनेक्शन मिले और आपका पिंग जो है वो कम आए ताकि आप बेहतर गेम प्ले कर पाएं। वैसे इस फोन में आपको नया वाला वन हैंडेड मोड भी मिल जाता है जो कि आईफोन के रीचेबिलिटी जैसा फीचर है। सेटिंग्स में जेस्चर्स के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको वन हैंडेड मोड एनेबल करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद किसी भी स्क्रीन से अगर आप इस तरीके से नीचे स्वाइप करते हैं तो आपकी पूरी की पूरी स्क्रीन जो है वो नीचे आ जाती है और एक हाथ से अगर आप फोन को यूज कर रहे हैं तो फोन को यूज करना काफी ज्यादा आसान हो जाता है। और इस फोन में दोस्तों आपको रैम बूस्ट का ऑप्शन भी दिया गया है। सेटिंग्स में अगर आप सिस्टम सेटिंग्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर परफॉर्मेंस के अंदर आपको ये रैम बूस्ट का ऑप्शन मिलेगा। बाय डिफॉल्ट ये डिसेबल है, मेरे पास बारह जीबी रैम वाला वेरिएंट है। इसको अगर मैं एनेबल करूंगा दोस्तों तो तीन जीबी रैम तक मैं एक्सपैंड कर सकता हूं। एक और चीज मैंने नोटिस किया दोस्तों, अब इस फोन में अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, पहले motorola के फोन्स में सिर्फ थर्टी एफ पी एस का ऑप्शन आपको मिलता था, अब आप फुल एच डी के अंदर सिक्सटी एफ पी एस में स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं इस फोन के अंदर। और ये एक फाइव जी फोन तो है ही दोस्तों, लेकिन इस फोन में आपको four G plus carrier aggregation का सपोर्ट भी दिया गया है। तो अगर आप फोर जी इस फोन में यूज करते हैं, अप टू फोर बैंड्स तक के कैरियर एग्रीगेशन को ये फोन सपोर्ट करता है दोस्तों, तो फोर जी का कनेक्शन यहाँ पर इस फोन में बहुत अच्छा आपको मिल जाएगा। चार्जिंग से रिलेटेड भी एक बहुत अच्छा फीचर इस फोन में दिया गया है। सेटिंग्स में अगर आप बैटरी के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक फीचर चार्ज बूस्ट का मिलता है। अगर आप फोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो इस फीचर को जरूर से एनेबल कर दीजिए, उसके बाद ही फोन एक्चुअल फास्ट चार्ज हो पाएगा। चलिए दोस्तों कैमरा के भी कुछ इंटरेस्टिंग features आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इस फोन में जो प्राइमरी कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का है, उसके लिए यहाँ पर एक अल्ट्रा रेजोल्यूशन का मोड दिया गया है। उसी के साथ इस फोन में आपको टू एक्स अल्ट्रा वाइड या मैक्रो मोड में भी कैप्चर करने के ऑप्शंस दिए गए हैं। कैमरा के अंदर एक बहुत ही अच्छा और यूजफुल ऑप्शन आपको यहाँ पर इमेज प्रेफरेंसेस का ऐड कर दिया गया है। बाय डिफॉल्ट इसको नेचुरल के ऊपर ही सिलेक्ट किया गया है दोस्तों। अगर आपको नेचुरल कलर्स पसंद आते हैं तो इस ऑप्शन को आप यूज कर सकते हैं। हालांकि अगर आपको थोड़े बूस्टेड कलर्स अच्छे लगते हैं तो आप इसको ऑटो एनहेंस के ऊपर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। वीडियोस अगर आप कैप्चर करते हैं तो इस फोन में आप पोर्ट्रेट वीडियोस भी कैप्चर कर पाएंगे। इस तरीके से यहाँ पर आप एडजस्ट कर सकते हैं कि कितना ज्यादा बैकग्राउंड ब्लर आपको वीडियोस के अंदर लेके आना है।
स्लो मोशन वीडियोस का ऑप्शन भी आपको इस फोन में मिल जाता है। मैक्सिमम आप फुल एच डी क्वालिटी में 120 ट्वेंटी एफ पी एस शूट कर पाते हैं, या फिर अगर आप एच डी क्वालिटी में चल जाएंगे तो आप 240 एफ पी एस तक भी रिकॉर्ड कर पाएंगे। मोर मोड्स के अंदर अगर आप जाते हैं तो एक बहुत ही अच्छा मोड आपको डुअल कैप्चर का मिल जाता है, जो कि आजकल बहुत सारे फोन्स में आपको मिल जाता है। बेसिकली अगर आपको फ्रंट कैमरा, रियर कैमरा दोनों को एक साथ कैप्चर करना है, वो चीज़ आप यहाँ पर कर सकते हैं। एक कैमरा मोड जो motorola के फोन्स में स्पेशली आपको मिलता है वो है स्पोर्ट कलर का मोड। अगर आपको अपनी फोटो में सिर्फ किसी एक कलर को रखना है, बाकी पूरी फोटो को ब्लैक एंड व्हाइट करना है, कुछ इस तरीके से ये मोड काम करता है दोस्तों। इसकी मदद से आप काफी क्रिएटिव फोटोज कैप्चर कर सकते हैं और इस फोन में दोस्तों आप काफी सारे डिफरेंट तरीकों से फोटोज कैप्चर कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप ए आई सेटिंग्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऑटो स्माइल कैप्चर का ऑप्शन भी दिया गया है। जैसे ही आप स्माइल करेंगे फोटो कैप्चर हो जाएगा। आप जेस्चर सेल्फी भी यूज कर सकते हैं, मतलब कि इस तरीके से पाम दिखा के फोन को आप फोटो को कैप्चर कर सकते हैं और कुछ ए आई के ऑप्शंस भी यहाँ पर आपको दिए गए हैं। चलिए दोस्तों, अभी के लिए इस वीडियो में यही था। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।